क्या सबसे पहले मां पीताम्बरा के आशीर्वाद लेने जा रहे हैं?
जी, माई के पास जा रहा हूँ माथा टेकने के लिए, आशीर्वाद लेना के लिए। माई कल्याण करेगी, विश्वास है।
कल्याण किसका, बीजेपी का, narottam mishra का या दतिया की जनता का?
भारतीय जनता पार्टी का भी, भारतीय।
पार्टी का भी, जनता का भी मान रहे हैं। लेकिन आपके लिए ये चुनाव बड़ा कठिन माना जा रहा है। आप सुबह सुबह निकले हैं, सुबह कार्यकर्ताओं से मिले, क्या रिव्यू आ रहा है?
<laughs> मैं हमेशा सुबह ही निकलता हूँ, कार्यकर्ताओं से ही मिलता हूँ।
हाँ।
हर सुबह कार्यकर्ताओं के साथ ही होती है और इसलिए जीत सुनिश्चित मानता हूँ।
आपके सामने जो प्रतिद्वंदी हैं, चार बार से लगातार क्लोज कॉन्टेस्ट में, पिछली बार सत्ताईस सौ वोट rajendra bharti, एक बार फिर से कांग्रेस ने उन्हीं को मौका दिया है। टफ फाइट है मान रहे हैं?
ये मैं ऐसा नहीं मानता। क्लीन स्वीप करेगी भारतीय जनता पार्टी, कोई दिक्कत तो कोई वो नहीं है, कोई दिक्कत नहीं।
तो एंटी इनकम्बेंसी की लगातार बातचीत हो रही है, कांग्रेस भी कह रही है।
बीस साल से हो रही है, वो बीस साल से हो रही है, बीस साल में कभी नहीं रही एंटी इनकम्बेंसी, सिर्फ कांग्रेस के अलावा कोई नहीं कहता इसको।
नहीं, लेकिन दतिया में जनता के बीच ये चर्चा है एंटी इनकम्बेंसी को लेके, तो वो क्या लगता है कहीं कोई नाराजगी थी जिसको आप पाटने में कामयाब रहे हैं पिछले कुछ दिनों में?
ये हमसे कोई नाराजगी कभी नहीं रही। मैं तो एक एक घर गया हूं, ऐसा कोई घर नहीं है जिसमें मैं नहीं पहुंचा, ऐसा कोई गांव नहीं है जिसके पास मैं नहीं पहुंचा।
हम्म।
शत प्रतिशत दरवाजे पे और गांव में गया हूं
विकास की लगातार बात हो रही है, जनता अभी मैं वोटर से जो वोटर्स वोट डाल के निकले हैं वो भी कह रहे हैं शांति विकास, शांति विकास। इस मैसेज को किस तरह से डिकोड किया जाए?
मैं। शांति और विकास जरूरी है दतिया के लिए। लोगों ने विकास को वोट करेंगे, शांति को वोट करेंगे, जरूरी है वो।
kamal nath कांग्रेस के चीफ मिनिस्टर चेहरे हैं और मुख्यमंत्री रहे हैं, अब वो दावा कर रहे हैं, अभी भी लगातार वो वोट डालने जब निकले हैं तो दावा वही कर रहे हैं कि कांग्रेस इस बार जीत रही है। यहाँ पे
तो वो कैसे कहेंगे कि हार रही है कांग्रेस? हारते पर बीस साल से कांग्रेस ही है, ये उनको ध्यान रखना चाहिए। बीस साल में कभी भाजपा से ज्यादा वोट नहीं आए कांग्रेस
जो कॉन्फिडेंस झलक रहा है आज भी वोटिंग के दिन narottam mishra जी, ये कहां से आ रहा है? वो क्या क्या बटन है जहां से?
के। जनता से आ रहा है, जनता से आ रहा है, जनता के प्यार, स्नेह और विश्वास से आ रहा है।
जी ठीक है। आप सर एक चलते चलते सवाल आपसे ये भी पूछ लेते हैं कि क्या ये माना जाए धरा को भी प्रणाम करते हुए और मां पीताम्बरा की धरा आप खुद मानते हैं इसको, क्या माना जाए कि चुनाव अगर आप जीतते हैं, बीजेपी जीतती है तो मुख्यमंत्री की दावेदारी रहेगी?
नहीं जीते हैं, नहीं जीतेंगे ही नहीं, कोई दावेदारी नहीं
कोई दावेदारी नहीं है मुख्यमंत्री के पद को, लेकिन चेहरा इस बार क्यों नहीं दिया आप लोगों ने राज्य ने?
है ना। माननीय मोदी जी का चेहरा, उससे बड़ा चेहरा कौन है भाजपा में? देखिए, कमल का बटन दबाइए, इसकी खुशियां हिंदुस्तान में मनती हैं।
हाँ।
दूसरा कोई दल जीतेगा तो खुशियां pakistan में मनेंगी। इसके लिए आवश्यक है कि राष्ट्र हित को सर्वोपरि मानते हुए कमल का बटन दबाएं। कमल का बटन मध्य प्रदेश में जब व्यक्ति दबाएगा तो सेना सीमा पे सैनिक की बाजुएं मजबूत होंगी।
pakistan में दहशत होगी कि मोदी जी जीत रहे हैं। कमल का बटन दबाने से आतंकवादियों में दहशत होती है और इसलिए कमल का बटन दबाना चाहिए। जो भी सीमा पे नहीं जा पाते हैं देश की सेवा के लिए, ये एक सेवा का अवसर है। सबको कमल का बटन दबाएं और राष्ट्र हित में अपना योगदान करें। अपना योगदान वो विकास के लिए करें माननीय मोदी जी के नेतृत्व में। माननीय मोदी जी ने ये कमल का बटन कहा है। कमल का बटन यहां दबता है, आवास आता है गरीब के लिए। कमल का बटन दबाते हैं आप तो शौचालय आता है गरीब के लिए। कमल का बटन दबाते हैं तो निःशुल्क खाद्यान्न आता है मोदी जी के द्वारा। कमल का बटन दबाते हो तो कोरोना जैसे आपातकाल में भी मोदी जी ने वैक्सीन का निर्माण करके देते हैं। ये एक कमल के बटन की विशेषता है कि वंदे भारत ट्रेन आती है इस कमल के बटन दबाने से। ये कमल के बटन दबाने से देश में शांति आती है। कमल का बटन दबाने से देश में सुरक्षा आती है। कमल का बटन दबाने से देश में संपन्नता आती है।
सनातन की मजबूती के लिए भी कमल का बटन आवश्यक है।
बिल्कुल निश्चित रूप से सनातन की मजबूती, वो जो लोग सिर्फ समान सनातन पर ही सवाल उठाते हैं, इसके लिए भी कमल का बटन दबाना जरूरी है।
तो इस चुनाव में pakistan भी आ गया।
pakistan आनी गया है कि वहां जो आतंकवादी हैं उनमें दहशत आती है।
अच्छा, मतलब मध्य प्रदेश में भाजपा जीतेगी और pakistan में दहशत आएगी।
क्यों आतंकवादी में दहशत आएगी भाई कि मोदी जी की पार्टी जीत रही है।
बीजेपी के narottam mishra और एमपी के चुनाव में pakistan की एंट्री करा चुके हैं, तो अब कांग्रेस की तरफ से पलटवार हो रहा है। rajendra bharti हमारे साथ, जो narottam mishra को चैलेंज कर रहे हैं दतिया में। आपके प्रतिद्वंदी और गृहमंत्री राज्य के, वो कह रहे हैं कि pakistan के आतंकवादियों को डर लगता है जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बीजेपी की जीत होती है।
देखिए, ये प्रधानमंत्री से संबंधित कोई चुनाव नहीं है, ये शुद्ध रूप से narottam mishra का चुनाव है और narottam mishra इस चुनाव में हार रहे हैं।
हम्म, हम्म, हम्म,
उन्होंने जो आतंकवाद की चर्चा यहाँ की है, तो आज की तारीख में तो सबसे बड़े आतंकवादी वही हैं जो अपने आतंकवाद को फैलाकर चुनाव लड़ रहे हैं।
जी, जी, हाँ, हाँ। आप कह रहे हैं कि narottam mishra जी ही सबसे बड़े आतंकवादी हैं दतिया के।
यस, वो सबसे बड़े आतंकवादी हैं और उन्होंने ये सार्वजनिक रूप से मंच से कहा है कि दतिया में केवल एक ही गुंडा रहेगा, तो गुंडा और आतंकवादी एक ही श्रेणी में आते हैं। वो
तो राजेंद्र जी, एक तरफ वो विवादित बयान दे रहे हैं तो आप भी विवादित बयान दे रहे हैं चुनाव के दिन।
नहीं, मैं विवादित बयान नहीं दे रहा हूं।
हाँ,
उन्होंने जो कहा है मैं तो उस, उसके संबंध में बोल रहा हूं, उसका क्लियरिफिकेशन दे रहा हूं, उसको और स्पष्टीकरण उसको उसमें आगे जोड़ रहा हूं।
हाँ, जी, हम्म, हम्म, हम्म,
तो
हम्म, बोलिए जी।
वो जो है सबसे बड़े आतंकवादी हैं दतिया में। अभी चुनाव में वो करेक्ट प्रैक्टिस कर रहे हैं। बूथ
ऐसे बयानों की वजह से आपके खिलाफ हो सकता है वो कंप्लेंट डालेंगे इलेक्शन कमीशन को।
डाल दीजिए, वो इलेक्शन कमीशन की तो उनकी हिम्मत ही नहीं है जाने की, क्योंकि रात में भी उनके खिलाफ एफआईआर लॉन्च हुई है, उनके समर्थकों के खिलाफ वो शराब बांट रहे थे, बड़ौनी थाने में एफआईआर लॉन्च हुई है और उनके खिलाफ वो तो सबसे बड़े करेक्ट प्रैक्टिशनर हैं।
हम्म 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 हम्म
उनके खिलाफ पेड न्यूज मामला है सुप्रीम कोर्ट में, फॉल्स एफिडेविट का मामला है हाई कोर्ट जबलपुर में, तो वो इस मामले में वो कुछ नहीं कर पाएंगे।
हम्म हम्म।
इलेक्शन कमीशन के सारे कानूनों का वायलेंस वो करते हैं।
वो विकास गिनवा रहे हैं, लाडली योजना गिनवा रहे हैं, आपके यहाँ से kamal nath जी कह रहे हैं भ्रष्टाचार का मुद्दा है। आप लोगों को किस बात पे कॉन्फिडेंस है?
देखिए, हम लोगों को कॉन्फिडेंस है, एक तो 20 साल, अठारह, साढ़े अठारह साल भारतीय जनता पार्टी की सरकार रही है और इस बीच में जितने उनका दोषी सीधे सीधे शिवराज सिंह जी के ऊपर आता है मामला। तो एक तो एंटी इनकम्बेंसी वो है, दूसरा भ्रष्टाचार बहुत तरह से बड़ा है, बहुत ज्यादा मात्रा में बड़ा है और उसके कारण आम पब्लिक बहुत ज्यादा परेशान है।
जी। हम्म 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 ठीक है।
यहाँ और ज्यादा प्लस होता है, मंत्री जी भय और आतंक की राजनीति करते हैं गृह मंत्री जी, तो उसके कारण उनके खिलाफ और ज्यादा आक्रोश है और हम लोग वो लड़ाई लड़ रहे हैं।
हाँ। हाँ हाँ ठीक है। एक आखिरी सवाल सर, वो तो बता रहे हैं विकास की राजनीति की वजह से वोट मिलेगा, आप लोगों को क्या लग रहा है कुशवाहा वोट बैंक, बाकी जातियां जो हैं, अगड़ी जातियों के अलावा जो वोट बैंक है उसके सारे आप चुनाव में जीत का जो रास्ता है वो तय करेंगे?
देखिए, हमारा तो नारा ही है कांग्रेस पार्टी का, जात पर न पात पर बटन हमारी जातियां हैं, सब लोगों का सपोर्ट मिल रहा है।
हम्म
अभी तक उनको जितनी जातियों का सपोर्ट मिलता था, अब उतना सपोर्ट उनको नहीं मिल रहा है। वो लगभग 75% उन जातियों का सपोर्ट उनसे घट गया है, हट गया है उनसे।
ग्रामीण इलाकों से वोट की उम्मीद है आपको कहाँ से?
ग्रामीण से, शहरी से, दोनों क्षेत्रों से कांग्रेस जीतेगी इस बार।
हाँ
लेकिन अभी वो फर्जी वोटिंग और बूथ कैप्चरिंग की प्लानिंग कर रहे हैं और उनकी चल भी रही है।
हाँ हम्म
उसको प्रशासन को का सहयोग कर रहे हैं, लेकिन पुलिस प्रशासन उनका सहयोग कर रहा है, जिला प्रशासन उनका सहयोग कर रहा है, वो रोक नहीं पा रहा है उनको, बल्कि कोऑपरेट कर रहा
अच्छा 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 ठीक। इलेक्शन कमीशन के खिलाफ के पास भी आप जा रहे हैं कंप्लेंट लेके इस मुद्दे?
है। इलेक्शन कमीशन को मैंने लगातार कंप्लेंट की है, इलेक्शन कमीशन भी डायरेक्शन दे रहा है।
जी ठीक
तो narottam mishra जी खुद ही दोषी हैं और वो सबसे बड़े आतंकवादी हैं दतिया जिले के।
ठीक।